नमस्कार दोस्तों, तो बात करनी है आज kolkata derby की कि क्यों अपना वो चार्म खोती जा रही है और क्यों social media पे boycott kolkata derby का यहाँ पे ट्रेंड चल रहा है। तो हम सबको पता है कि east bengal and atk mohun bagan की जो राइवलरी है, जो डार्बी की जो ग्रेविटी है वो काफ़ी बड़ी है और ना सिर्फ इसका दोनों ही क्लब के फैंस इंतज़ार करते हैं बल्कि जो indian football फैंस होते हैं वो इस मैच का बेसब्री से इंतजार करते हैं और फाइनली वो डे भी आ चुका है कि कल वो होने वाली है। लेकिन social media पे अगर आप देखें तो खुद ईस्ट बंगाल के फैन ही वहाँ पे ट्रेंड करा रहे हैं कि भाई kolkata derby को boycott किया जाए। तो क्या ऐसा रीज़न है? तो सबसे पहले तो अगर हम हमको पता ही है कि A T A T K Mohun Bagan और उसका जब से मर्जर हुआ है तब से atk mohun bagan में तो एक फ़ैन बेस है ही, हाफ सा फ़ैन बेस की जो मतलब उससे तो ऑलरेडी नाराज़ है। लेकिन अब ईस्ट बंगाल के फ़ैन बेस को क्या हो गया भाई, तो उनका भी भाई मैनेजमेंट के साथ इश्यू चल रहा है और वो भी खुश नहीं है जिस तरह से मैनेजमेंट अभी ईस्ट बंगाल को हैंडल कर रही है। क्योंकि आप देखिए पिछले दस सालों में इतना बड़ा क्लब होने के बावजूद भी कोई भी डोमेस्टिक टाइटल यहाँ पे जीता नहीं है। फेडरेशन कप ले लो, चाहे वो रोवर कप्स, नेहरू कप, आ, आ, फिर आप बोले I F I F S shield ले लो, कोई भी बड़े डोमेस्टिक जो टूर्नामेंट्स होते हैं, इवन isl में भी देख लो कि उतना ज़्यादा कन्विंसिंग कभी भी मतलब वो नहीं रही है। तो ये एक तो सबसे बड़ा रीज़न है कि भाई इतना बड़ा क्लब अगर आप इंडिया में है और एक भी पिछले दस सालों में आपने एक भी डोमेस्टिक ट्रॉफी नहीं जीती है, तो वो मेजर कंसर्न यहाँ पे बिल्कुल बनता है फ़ैन की ओर से। और फ़ैन की डिमांड मतलब फैंस वहाँ पे ऑब्वियसली आंसर फिर मैनेजमेंट से करेगी। दूसरे अलावा जो स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन की जो भाई एज ए मैनेजर जब अपॉइंटमेंट हुई तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा फैन बेस कुछ नाराज़ है, प्लेयरों के बीच में भी वो दिखा था नाराज़गी और एक वो मतलब एक क्या बोलते हैं कि डिवाइड हो गया है कि को सभी सेम पेज पे नहीं आ रहे और क्लब की ओर से उतना ज़्यादा एक्सप्लेनेशन भी नहीं आ रहा है। तो एक सबसे बड़ा रीज़न वो है क्योंकि आप देखिए जब इतना बड़ा फैन बेस होता है और इतना डिवोटेड फैन बेस होता है तो ज़रूरी है कि आप, आप फैन बेस को समझाएं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू की किस तरह से सारी क्या चीज़ें चल रही है। और वो एक कम्युनिकेशन गैप यहाँ पे सबसे बड़ा इश्यू निकल के आ रहा है मेरे को लगता है कि। तो ये कुछ रीजन्स है कि जिनकी बदौलत काफ़ी ज़्यादा ईस्ट बंगाल के फैन बेस है और बड़ा फैन बेस इससे नाराज़ है और इसीलिए वो लोग आप देखिए कि Twitter पे और वहाँ पे boycott kolkata derby को ट्रेंड कर रहे हैं। और ऑलरेडी भाई हमको पता है कि जो एटीके और mohun bagan में वहाँ पे भी आधा फैन बेस उससे भी नाराज़ है। तो एक जो एक kolkata derby का एक चार्म है वो भाई आप देखिए ईयर बाय ईयर अभी कम होता हुआ दिख रहा है और वो indian football के लिए अच्छा नहीं है भाई। सिर्फ वो दो क्लब को नहीं इफेक्ट करता, वो indian football को भी अफेक्ट करता है, क्योंकि हम सबको पता है कि जो ये दोनों क्लब है ये आई थिंक इंडिया के टॉप थ्री क्लब में आ, आते हैं अगर आप history and fan base wise देखेंगे तो। और उनका इस तरह से मतलब दोनों ही क्लब में मैनेजमेंट और उन सब के इश्यू से फैन बेस के साथ एक क्या बोलते हैं कि सेम पेज में ना होना या फिर फैन बेस का नाराज़ होना, आई थिंक वो एक डेवस्टेटेड इफेक्ट ला सकता है फ्यूचर में। तो लेट्स होप कि दोनों ही क्लब के मैनेजमेंट एंड फैन के बीच वो फिर से एक रिलेशनशिप बने एंड दोनों ही क्लब के मैनेजमेंट की ओर से एक वो कम्युनिकेशन वहाँ पे ब्रिज वहाँ पे एस्टेब्लिश किया जाए और फैंस को समझाया जाए कि क्या क्या इश्यू है, क्या क्या हम कर रहे हैं, क्या क्या पॉजिटिव्स है और फैन को एक, एक मतलब आप बोल सकते हैं कि एक सेम पेज पे लाने की कोशिश की जाए तो आई थिंक बेहतर होगा। नहीं तो ये थोड़ा सा मतलब कंसर्निंग तो ज़रूर है। तो let's see कि कल kolkata derby में कौन जीतता है, लेकिन ये सबसे बड़ा एक यहाँ पे टॉकिंग पॉइंट अभी उभर के निकल रहा है। तो गाइज आपको इस बारे में क्या लगता है मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो please guys don't forget to like share subscribe Curious Harry. इसी तरह indian football को सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।